अस्सलाम वालेकुम, welcome to SHAHEEN'S COOKING। और आज हम बना रहे हैं Bhara hua karela। बहुत इजी है और बहुत टेस्टी भी है। उसके लिए हम करेले को थोड़ा सा छिलका उतार लेंगे, ऐसे ही पूरा नहीं निकालना, थोड़ा सा बस। ऊपर ऊपर से छिलका निकालने के बाद हम लेंगे अब एक कटोरी में दो दो चम्मच बेसन, एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और थोड़ा सा नमक सिर्फ स्वाद अनुसार। अब हम इसमें सिर्फ दो गुड़ के क्यूब्स लेंगे, जैगरी, इसको ग्रेट कर लेंगे बिल्कुल ऐसे ही। अब पाँच से छः लहसुन की कली और एक इंच का अदरक, इसको भी ग्रेट करके डालना है बिल्कुल ऐसे ही। अब इसमें हम आधा चम्मच तेल डालेंगे और मिक्स करेंगे। इसका एक पेस्ट बना देना है, थिक पेस्ट मिक्स करके, बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट बन जाएगा। अब करेले को बीच से कट करना है और उसका पूरा अंदर का सब निकाल देना है, बीज वगैरह क्लीन करके। अब इसमें हम पेस्ट भरेंगे। थोड़ा सा टफ है, जल्दी ओपन नहीं होता, पूरा नहीं कट करना इसलिए बिल्कुल ऐसे ही पूरा फिलअप करना है दोनों करेले को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आ रही है और आप बनाएंगे भी, आई होप सो। इसको फिलअप कर लीजिए बिल्कुल ऐसे ही। प्लीज़ लाइक और comment कीजिए और बताइए कैसा है, और सारी वीडियोस देखिए मेरी। बस ऐसे ही दो, दोनों को फिलअप करना है। फिलअप करके बचा हुआ थोड़ा पेस्ट हम साइड में रखेंगे ग्रेवी के लिए। अब हम एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे, उसमें एक चम्मच जीरा और एक चम्मच राई। अब वो जब तक तड़का आएगा उसका, उसके बाद हम ये छिला हुआ करेले का वो डाल देंगे, छिला हुआ करेला। अब हम डालेंगे वो पेस्ट, उसको अच्छे से भुनेंगे। चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल दो। ये देखो बिल्कुल चार मिनट पाँच मिनट तक स्लो आंच पे भुनना है इसको अच्छे से।
अब इसमें हम डालेंगे इमली का पानी। ये पाँच ग्राम इमली होगी, उसको हम मैंने भिगा के रखा था पाँच मिनट। उसका पानी हम मिक्स करेंगे, उसको अच्छे से भुनेंगे ताकि वो करेले की कड़वाहट चली जाए। अब इसमें हम रखेंगे करेला ऊपर। लाइक हम स्टीम के लिए रखते हैं, वैसे ही करेला रखना है ग्रेवी के ऊपर। अब इसको हम स्लो आंच पे पंद्रह मिनट तक स्टीम करने देंगे, जब तक ग्रेवी पे पक जाएगी। बस ये देखो, रेडी है Bhara hua karela with gravy. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई। Please like, share and subscribe कीजिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।